नमस्तों दोस्तों केसे हैं आप मैं हुं भगबान नयाग और आप सबीका बहुत बहुत स्वागत है मरे युटूब चनल बिना देशन में दोस्तों ATM और credit card की data को set और secure रखने के लिए RBI यानी इंडिया नया नियम जारी की है यह नियम क्या है और कबसे लागू हने वाला है और इस फाइदा क्या है card holder को सबकोश बताऊंगा वीडियो का अंदर सब्सक्राइब आप दख सकते हो मैंने RBI की जो official website होता है यहां पर आज हुका हूं और आप न्यू अप्डेट में दख सकते हो कि यहां पर दो बड़ा circular आया है RBI के तरफ से एक तो है tokenization of card transaction enhancement आप यहां में दख सकते हो यह को सड़ा उपन करते हैं जिसमें की काफी सर on file tokenization और इसमें भी कफी सरा information दिया हुआ है और मैं कुछिस करूंगा कि वीडियो को यतना जल्दी हो उतना जल्दी complete करने के लिए तो चलिए continue करते हैं दोस्तों जब भी आप online में कुछ transaction करते हो और e-commerce platform में जैसे की Amazon, Flipkart, Meantra, Paytm, Shugi, Jamato ऐसे बहुत सार रहे हैं तो तभी क्या होता है उसे मर्चंट ने आपको जो card details को store कर लेता है तकि आप जब भी next time कुछ online transaction करोगी तभी आपको easy हो जाएगा जब आपका CVV number डाल जाना है उसके बाद आपका payment processing हो जाएगा लेकिन दोस्तों यह तो बहुत आसान हो गया कि next time हमको फिर दुबार card number डालो फिर CVV expired number डालने की ज़रूर तो नहीं है लेकिन क्यार उनका पास हमारा data store होके दे जाता है और future में हमारा data कभी भी चोरी हो सकता है उसके बाद हमारा साथ hack और fraud भी हो सकता है तो इसलिए दोस्तों इस मुद्दे को ध्यान रखते हुए RBI एंडिया ने एक नया नियम लेका आया है जिसका नमें tokenization of payment system जिससे की customer को बहुत benefit होगा और बहुत लोग ऐसे ही insecure feel करते है क्योंकि कोई भी नहीं चाहता कि आपना जो card details को share करे तो इसलिए RBI ने यह rules लेका आया है दोस्तों इसो टोकनization system के से काम करता मैं आपको बता हूंगा कि जब भी आपको transition करते हो अपना जो card details देते हो लेकिन card details के बदले आपको एक unique code number दिया जाएगा उसको आप यूज करना होगा जैसे कि आप पहले card details का जो 16 अंक डिजिट यूज करते थे लेकिन यहां पर आपको एक unique code number दिया जाएगा उसको आपको यूज करना होगा और आपको डिटेल से जो टोकन का साथ लिंक कर दिया जाएगा और मर्चंट का पास सिर्फ लिमिटेड़ डाटा है सेब होके रहेगा जैसे कि करेड़ का last four digit उसके अलावा हमारा डाटा कुछ भी स्टोर होके नहीं रहेग और दोस्तों इस जो टोकन अबलकल फ्री अब कोस्ट उसमें कुछ चार्ज नहीं लगा जाएगा और इस जो टोकन आप सिर्फ एकी बार ही यूज कर सकते हो उसके बाद यह डी टोकनाइज हो जाएगा जैसे की ओटी वी उसका एक्सपर हो जाता है इस थारा कम करेगा यह दोस्तों यह जो रूल्स लागू होगा इंडिया में जैनुवरी 1st 2022 में उससे पहले बहुत सार कंट्री में लागू हो चुका है यह रूल्स अगर आप इससे लेना चाहते हो तो आप इससे यूज कर सकते हो बलना जैनुवरी 1st से आप जितना बार भी ट्रांजाशन तो दोस्तों आज के लिए इतना है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक किर दीजिए चैनल में पहल बार आयो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा थिंक्यू फो माचिंग बाई-बाई एंड टेक केर